Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम साइंस की 1000 MCQs की सीरीज चला रहे हैं, जिसका यह पार्ट बारहवां है। इसके पहले ऑलरेडी मैंने 11 पार्ट Online Study Point की प्लेलिस्ट में अपलोड कर रखे हैं। तो अभी तक यदि आप लोगों ने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो Online Study Point की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और एक चीज़, आप लोगों का कहना यह है कि मैं टॉपिक वाइज चीज़ों को कवर करूं, यानी कि हम जो 1000 MCQs की सीरीज़ चला रहे हैं उसे मैं टॉपिक वाइज कवर करूं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको कमेंट बॉक्स में बताना पड़ेगा कि आप नेक्स्ट टॉपिक यानी कि साइंस का नेक्स्ट टॉपिक आपको किस पर चाहिए। आप बताएंगे तो मैं उस पर वीडियो लेकर आऊँगी। तो दोस्तों, आज का वीडियो है जो जंतु विज्ञान की शाखाएं हैं यानी कि ब्रांचेस है, उस पर बेस्ड है आज के MCQs। तो दोस्तों, आज के MCQs तो हो गए, लेकिन जो कल के MCQs हैं वो आप लोग की डिमांड पर रहेंगे, जिसके कमेंट्स में सबसे ज़्यादा लाइक होंगे मैं नेक्स्ट वीडियो उसी पर बनाऊंगी। दोस्तों, सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा और आप इस वीडियो की PDF टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। ऊतकों यानी कि टिश्यूज़ की रचना से संबंधित विज्ञान को क्या कहते हैं? तो दोस्तों, यह कहा जाता है हिस्टोलॉजी। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन देखने को कई बार मिलते हैं, कुछ नामों में कंफ्यूजन हो जाता है, इसलिए पूरा वीडियो आप अंत तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। हम टॉपिक वाइज चीज़ों को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। फिर नेक्स्ट है जियोडेसी। तो दोस्तों, जियोडेसी निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? तो दोस्तों, यह संबंधित है ओल्ड एज से यानी कि वृद्धावस्था से। फिर नेक्स्ट है टिश्यू कल्चर। तो टिश्यू कल्चर का अध्ययन किसके लिए उपयोगी है? तो दोस्तों, यह उपयोगी है अनुवांशिकी के लिए यानी कि जेनेटिक्स के लिए। फिर अगला क्वेश्चन है, जंतु विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत अनुवांशिकी लक्षणों तथा उसकी वंशागति का अध्ययन किया जाता है क्या कहलाता है? तो दोस्तों, यह कहलाता है जेनेटिक्स। एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगी, मैं केवल वन लाइन में जो ब्रांचेस है जंतु विज्ञान की उसे बता रही हूँ, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इसमें डिटेलिंग की कोई भी आवश्यकता नहीं है, डिटेलिंग उस टॉपिक पे की जाएगी जिस पर आप कमेंट करेंगे, तो प्लीज़ कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा आप। फिर नेक्स्ट है, रक्त में एंटीबॉडी व एंटीजन के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो दोस्तों, इसे कहा जाता है सीरोलॉजी। क्या कहते हैं? सीरोलॉजी। फिर नेक्स्ट है, मोलास्का समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन क्या कहलाता है? दोस्तों, यह ALP में पूछा गया क्वेश्चन है, तो यह कहलाता है कोंकोलॉजी। फिर नेक्स्ट है, जंतु विज्ञान की शाखा न्यूरोलॉजी से कौन से शरीर का अंग का अध्ययन किया जाता है, यानी कि बॉडी के कौन से पार्ट का अध्ययन किया जाता है न्यूरोलॉजी से, सिंपल शब्दों में तो यह किया जाता है दोस्तों स्नायु तंत्र का यानी कि नर्व्स फाइबर्स का। फिर नेक्स्ट है, जंतु तथा उसके आसपास के वातावरण संबंधी अध्ययन को क्या कहते हैं? दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है यह, इसे कहा जाता है इकोलॉजी यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र।
फिर नेक्स्ट है, नलिका विहीन ग्रंथियों यानी कि डक्टलेस ग्लैंड्स का अध्ययन करने वाले जंतु विज्ञान की शाखा को क्या कहते हैं? तो दोस्तों यह कहलाता है इंडोक्रोइनोलॉजी। क्या कहलाता है? इंडोक्रोइनोलॉजी। फिर नेक्स्ट है, मछलियों से संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है? ध्यान दीजिए, अध्ययन पूछा जा रहा है। पालन किसी और को कहते हैं, लेकिन मछलियों के अध्ययन को कहा जाता है इक्थियोलॉजी। और पालन को क्या कहते हैं दोस्तों? तो मछलियों के पालन को कहा जाता है पिसिकल्चर। क्या कहते हैं? पिसिकल्चर। फिर नेक्स्ट है, मांसपेशियों का अध्ययन क्या कहलाता है? यानी कि मसल्स का अध्ययन किसे कहते हैं दोस्तों? इसे कहा जाता है मायोलॉजी। फिर नेक्स्ट है, मनुष्य के वातावरण सुधारने से नस्ल सुधारना क्या कहलाता है? तो दोस्तों यह कहलाता है यूजेनिक्स। ऐसे क्वेश्चन एक नंबर में जरूर पूछे जाते हैं दोस्तों, इसलिए आप वीडियो जरूर ध्यान से देखिएगा। तितलियों का अध्ययन यानी कि बटरफ्लाई का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों यह कहलाता है लेपिडेटेरियोलॉजी। क्या कहलाता है? लेपिडेटेरियोलॉजी। फिर नेक्स्ट है, जंतुओं यानी कि जीवों के संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन क्या कहलाता है? यानी कि resistance against infection of organism. तो दोस्तों यह कहलाता है इम्यूनोलॉजी, आप याद रखिएगा। कीटों का अध्ययन से संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? तो दोस्तों यह कहलाती है एंटोमोलॉजी। और एक चीज इंपॉर्टेंट है, ऑर्निथोलॉजी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और यह किसका अध्ययन है? यह पक्षियों के अध्ययन है। पक्षियों के अध्ययन को कहा जाता है ऑर्निथोलॉजी, अभी आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट है, जनसंख्या के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों जनसंख्या के अध्ययन को कहा जाता है डेमोग्राफी। क्या कहा जाता है? डेमोग्राफी। फिर नेक्स्ट है, अवशेषी अंगों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? दोस्तों यह कहा जाता है डिस्टिलियोलॉजी। क्या कहते हैं? डिस्टिलियोलॉजी। इसे मैं आपको पीडीएफ में प्रोवाइड करा दूंगी, आप ध्यान से देखिए वीडियो। जंतु विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत जंतु की बाह्य आकृति व बाह्य संरचना का अध्ययन किया जाता है, वह क्या कहलाता है? तो दोस्तों वह कहलाता है मॉर्फोलॉजी। क्या कहलाता है? मॉर्फोलॉजी। फिर नेक्स्ट है, पीडियाट्रिक्स निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? तो दोस्तों यह शिशु रोग से यानी कि बेबी के रोग से संबंधित है। फिर नेक्स्ट है, अस्थियों के अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत आता है? यानी कि बोन्स का अध्ययन दोस्तों यह आता है ऑस्टियोलॉजी के अंतर्गत। बात यहाँ पर अस्थि की आई है यानी कि बोन्स की आई है, तो मानव शरीर में कितने बोन्स होते हैं? 206, जिसमें कि सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है दोस्तों? सबसे बड़ी हड्डी होती है फीमर, जो कि जांघ में होती है। और सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? स्टिपीज। और स्टिपीज हड्डी कहाँ होती है? यह होती है कान में।
नेक्स्ट है, रेशम का पालन क्या कहलाता है? तो दोस्तों रेशम का पालन कहलाता है सेरीकल्चर। क्या कहलाता है? सेरीकल्चर। और मछलियों का पालन अभी मैंने बताया है, मछलियों का पालन कहलाता है पिसीकल्चर। यह भी आप याद रखिएगा, कई बार पूछा जाता है। और दोस्तों एपीकल्चर किसे कहते हैं? तो यह मधुमक्खी पालन से संबंधित है। और हार्टिकल्चर, तो दोस्तों हार्टिकल्चर है बागवानी से संबंधित। फिर नेक्स्ट है, मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? यह कहलाती है डर्मेटोलॉजी। कई बार पूछा जाता है क्वेश्चन, यह मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट है, घाव यानी कि वाउंड्स का अध्ययन क्या कहलाता है? तो दोस्तों यह कहलाता है ट्रोमेट्रोलॉजी। फिर है ओंकोलॉजी किसका अध्ययन है? यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। तो दोस्तों यह अध्ययन है कैंसर का। दोस्तों इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है, मधुमक्खियों का पालन क्या कहलाता है? तो दोस्तों मधुमक्खियों का पालन कहलाता है एपीकल्चर। और पिसीकल्चर अभी मैंने बताया है आपको, पिसीकल्चर क्या कहलाता है? यह मछलियों के पालन से संबंधित है। सेरीकल्चर दोस्तों यह रेशम उद्योग से संबंधित है। और हार्टिकल्चर बागवानी से संबंधित है। दोस्तों यह थे विज्ञान की शाखाओं से related top 25 MCQ। I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। इसकी मैंने ज़्यादा डिटेलिंग नहीं की है क्योंकि इसमें डिटेलिंग की आवश्यकता नहीं है। केवल वन लाइन में आपको याद रखना है कि इस विज्ञान की शाखा को क्या कहते हैं या यह किससे रिलेटेड है। मैं बार बार कह रही हूँ, कमेंट बॉक्स में आप ये ज़रूर बताइएगा कि आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हैं। मैं उस टॉपिक पर वीडियो लाने की कोशिश करूँगी। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया है तो अपनी स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।